Hello friends, welcome to sociology classes. आज हम डिस्कस करने वाले हैं caste in Indian census, मतलब over the year Indian census में Caste का क्या बदलाव रहा है या फिर Caste का पोजीशन क्या रहा है। पहले आज देख लेते हैं कि हम Caste के बारे में क्या-क्या चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। हम आज मेनली तीन फेजेस में Caste को स्टडी करेंगे। मतलब Caste प्री ब्रिटिश इंडिया में कैसा था सेंसस में, 1871 से 1941 तक जो भी सेंसस हुए थे उनमें Caste को किस पोजीशन पे रखा गया था, और 1951 से लेकर आज तक Caste का क्या रोल है सेंसस में। तो शुरू करते हैं आज का क्लास। पहले हम देखेंगे कि प्री ब्रिटिश इंडिया में Caste का क्या रोल रहा है। हम, हमें ऐसा लगता होगा कि प्री ब्रिटिश इंडिया में इंडिया में कोई भी सेंसस नहीं हुआ होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। सेंसस एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है हमारे सोसाइटी के लिए, इकोनॉमी के लिए। इसलिए बहुत सारे हमारे जो राजा महाराजा थे या फिर जो भी हमारा देश को शासन करने के लिए आए हैं मुगल्स, वो सारे भी सेंसस का यूज़ करते थे। लेकिन हर किसी का अपना अपना अलग नज़रिया है, अपने अपने हिसाब से वो लोग सेंसस करते थे। Indian the decennial census is an important source of information for certain aspects of Indian society and economy. मतलब इंडियन जो 10 साल बाद बाद सेंसस होता है, ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सोर्स है इंडिया की सोसाइटी और इकोनॉमी के लिए जानकारी हासिल करने के लिए। The enumeration of caste too was not entirely a new practice introduced by the British colonial government. British colonial government पहला लोग नहीं है जिन्होंने इंडिया में Caste census का इंट्रोड्यूस किया है। सेंसस उससे पहले भी हो चुका है। ये सारे चीज़ें हम कहाँ पर देखते हैं? हम मनुस्मृति, राजतरंगिनी और आईनी अकबरी में भी देखते हैं कि इंडिया में सेंसस हुआ था। वहाँ पर भी Caste के जो रिटर्न है वो कलेक्ट किए गए थे कि कितने लोग कौन से Caste के हैं, कहाँ से कौन कौन सी Caste से लोग ज़्यादा बिलोंग कर रहे थे, उनका फीचर्स क्या है। ये सारे चीज़ें ब्रिटिश के पहले भी मनुस्मृति, राजतरंगिनी और आईनी अकबरी में लिखा गया है कि इंडिया में Caste के बेसिस पे पहले भी सेंसस हुआ था। उसके बाद देखते हैं हमारा जो ब्रिटिश है उन्होंने 1871 में इंडिया में सेंसस को इंट्रोड्यूस किया था।
उन्होंने इंडिया को शासन करने के लिए या फिर इंडिया को अपनी कंट्रोल में रखने के लिए सेंसस का इंट्रोड्यूस किया था। उनको ऐसा लग रहा था कि नहीं, अगर हमें ज़्यादा दिन यहाँ पर राज करना है तो हमें यहाँ के इंसानों को, लोगों के बारे में ज़्यादा पता होना चाहिए। इसलिए उन्होंने सेंसस का स्टार्टिंग किया। उन्होंने इंडिया का जो लार्ज एंड डाइवर्स पॉपुलेशन है इसको स्टडी करने का निर्णय लिया। पहले जो सेंसस हुए थे 1871 से लेकर 1931 तक, वहाँ तक इंडिया का जो भी सेंसस हुआ वहाँ पर Caste एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रहा था। Caste वहाँ पर Caste का जो भी जो भी रिटर्न है वो कलेक्ट किया जा रहा था। Caste के बेसिस के कितने लोग हैं, कौन से Caste हायर Caste है, लोअर Caste है, ये सारी चीज़ें वहाँ पर कलेक्ट किया जा रहा था। लेकिन 1931 ही लास्ट सेंसस है जहाँ पर ये सारे चीज़ें कलेक्ट किया गया था और टेबुलेट किया गया था। मतलब सेंसस के जो भी रिजल्ट है वहाँ पर ये सारे चीज़ें इनपुट किया गया था। लेकिन 1941 में भी कलेक्ट किया था, किया गया था Caste के डिटेल्स, लेकिन उस वक्त वो वार टाइम के वजह से, वार टाइम इकोनॉमी मेजर के वजह से वहाँ पर टेबुलेट नहीं किया गया। मतलब सेंसस में जो डाटा होता है इंटरप्रिटेशन करने के वक्त वहाँ पर ये सारी चीज़ें टेबुलेट नहीं किया गया था। 1931 तक ही Caste का डाटा टेबुलेट हुआ था। 1941 में Caste का डाटा टेबुलेट नहीं हुआ था। उसके बाद 1951 में जो सेंसस हुआ था वो हमारा स्वाधीन भारत का, इंडिपेंडेंट इंडिया का सेंसस था। वहाँ पर भी कलेक्ट किया गया था Caste का डाटा, लेकिन वहाँ पर लिमिटेड कर दिया गया था। वहाँ पर शेड्यूल Caste और शेड्यूल ट्राइब्स के बारे में, एससी और एसटी के बारे में तो कलेक्ट कर लिया गया था बहुत सारा डाटा, लेकिन जो भी अदर्स बैकवर्ड क्लास मतलब ओबीसी है, ओबीसी थे, उनके बारे में ज़्यादा कुछ रिटर्न कलेक्ट किया नहीं गया था। उनको बहुत कम उनके इंफॉर्मेशन लिए गए थे। वहाँ पर जो भी डाटा हो रहा था, मतलब 1951 से जो भी सेंसस हुआ था, वो सारे रिजल्ट पब्लिक के लिए पब्लिश नहीं थे। मतलब कोई भी इंसान उस रिजल्ट को एक्सेस नहीं कर सकता। ये सिर्फ ये एक्सेस कर सकते थे first backward classes commission. First backward classes commission जो था वही सिर्फ ये सारे डाटा को एक्सेस कर सकते थे। क्या कितने लोग हैं Caste में, कितने की नौकरी है, उनके सिचुएशन क्या है, ये सारे चीज़ें सिर्फ फर्स्ट बैकवर्ड क्लासेस कमीशन ही एक्सेस कर सकता था। और उसके अकॉर्डिंग वो अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू या फिर जो भी काम करना, ये सारे चीज़ें डिसाइड करता था।
हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सेंसस एक्ट 1948 में पब्लिश हुआ था कि वहाँ पर डिसाइड किया गया था 1948 में कि इंडिया का जो भी कास्ट है, कास्ट का डाटा है, वो सेंसस में इंक्लूड नहीं किया जाएगा। उसके बाद से आज तक वही चीज़ फॉलो किया जा रहा है। लेकिन हम देख सकते हैं कि nine two thousand eleven and two two thousand twenty one में बहुत सारे चेंजेस हुए, बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट हुए, लेकिन ये सारी चीज़ें हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। अगर आप लोग नेट या फिर यूपीएससी देने वाले हैं तो आप लोग ये सारी चीज़ें गूगल करके देख ले, देख सकते हैं कि उनका स्पेशली कौन सा कौन सा फीचर है। तो आज का क्लास यहाँ तक ही। अगर क्लास अच्छा लगा होगा तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों में शेयर कर देना। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक स्वस्थ रहिए, अच्छे रहिए। जय हिंद।